हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं हूं आपकी दोस्त सरिता चौहान। तो दोस्तों, कोरोना पूरे विश्व में फैला हुआ है और इसका कोई दवा भी नहीं है, इंजेक्शन आया है जो हर इंसान और आम जनता के पास नहीं पहुंच सकती। इससे बचने का एक उपाय है, अपने इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रांग कीजिए। इसके लिए Ayush Mantralaya ने kadha सजेस्ट किया है, इसको पिएं और अपने इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाएं। अपने इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाइए और हेल्दी रहिए। तो चलिए यहाँ पे क्या-क्या लेंगे और कैसे बनाएंगे इसका तरीका मैं इस वीडियो में बताऊंगी, आप पूरी वीडियो को देखिएगा। अदरक लेना है, तेज़पत्ता लेना है, दालचीनी लेना है, तुलसी पत्ता लेना है, लौंग लेना है और ये काली मिर्च गोलकी बोलते हैं इसको, और इलायची लेनी है, ये मुनक्का, और गुड़ लेना है। गुड़ यहाँ ऑप्शन है, आप अगर आपको शुगर का पेशेंट है तो नहीं लीजिएगा। यहाँ अदरक डाला, इलायची डाला और ये दालचीनी डाल रही हूँ और ये लौंग डाल रही हूँ। लौंग आधा चम्मच आठ है और ये गोलकी डाल रही हूँ, काली मिर्च। इस सबको कूट लेना है। और अदरक कितना एक इंच के तक लेना है और आपको दालचीनी भी एक इंच के बराबर लेना है। और इसको सारा को कूट लेंगे, कूट कूटना है तो कूट सकते हैं, नहीं तो आप इसको साबुत भी डाल सकते हैं। और यहाँ हमको एक पतीले में चार कप पानी लेना है, ये दूसरा कप है मेरा, और ये तीन तीसरा कप हो जाएगा और ये आपका चौथा कप हो जाएगा। अब इसको गैस पे रखेंगे। गैस पे रख दिया, ऑन कर दिया गैस को और इस पाउडर को डाल देंगे हम इसमें। ये पाउडर डाल चुकी हूँ। अब इसमें हम तेज़पत्ता डालेंगे और ये तुलसी पत्ता भी डालेंगे और ये अगला जो है ये काल द्राक्ष जिसको मुनक्का कहते हैं, ये पाँच लिया था, पाँच डाल दिया मैंने। और ये गुड़, गुड़ आपकी मर्ज़ी है, ले सकते हैं, जिनको शुगर है वो नहीं ले सक नहीं लेना उनको, और स्किप कर सकते हैं। जिनको शुगर नहीं है उनको ही गुड़, गुड़ को यूज़ करना है। और इसको हम पकने देंगे। पकने कितना देना है, चार कप का हमको दो कप बनाना है। तो काफ़ी देर खोलेगा, कम से कम पाँच सात मिनट लगता है इसको खोलने में। खोलने के बाद जब आधा रह जाएगा तब छानना है। इसको लेना कैसे है, देखिए इसको बड़े भी ले सकते हैं, जवान भी ले सकते हैं और बच्चे भी ले सकते हैं। बड़ों को क्या है, एक कप लेना है, लेकिन छोटे बच्चे हैं उनको वन फोर्थ कप ही लेना है। और इसको सुबह शाम लीजिएगा, इम्यूनिटी बूस्ट करता है और आपका जो गले का जो है ना कफ वगैरह वो ख़त्म कर देता है। ये देखिए ये खोल चुका है, खोल के ऊपर आ चुका है। इसका कलर आप देखिए काफ़ी कम पानी हो गया है, करीब दो कप के बराबर रह जाए तभी छानना है। तब यहाँ मैं नॉब बंद करके छान रही हूँ। ये देखिए दूसरा कप भी छान लिया मैंने।
और इसके अलावा आप फल वगैरह भी खा सकते हैं। ये देखें, ये थोड़ा कम है और ये ज़्यादा है। ये बड़ों के लिए, बच्चों को वन वन फोर्थ कप सुबह शाम आपको लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। और ये देखिए, मैं काढ़ा बना के रख देती हूँ क्योंकि मैं इसका सेवन करती रहती हूँ और इससे मुझे कफ़ नहीं होता है। ये ज़्यादा क्वांटिटी में बना के रखती हूँ, बना के रख सकते तो दिन भर में मतलब दो तीन जन हैं तो इकट्ठे पी सकते हैं। Thank you for watching. उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा।